अभी अभी bhagalpur से एक बड़ा हादसा सामने आ रहा है। ये जो आप वीडियो देख रहे हैं, ये ट्रेन की बोगी है जो bhagalpur के लोहिया पुल के ऊपर चढ़ी हुई है। जी आपको आश्चर्य होगा कि ये कैसे संभव है, लेकिन सच यही है कि ये बोगी जो है ट्रेन की बोगी है जो bhagalpur के लोहिया पुल को तोड़ते हुए मुख्य सुजागंज बाजार की तरफ गिरी हुई है। ये आप देख पा रहे हैं रेलवे स्टेशन चौक, bhagalpur रेलवे जंक्शन, और ये bhagalpur जंक्शन जो आप देख रहे हैं, bhagalpur जंक्शन से हम लोग बस स्टैंड की तरफ जब बढ़ते हैं लोहिया पुल से, तो वहां पर यह हादसा अभी से कुछ देर पहले हुआ है। पूरी की पूरी एक बॉगी आप देख पा रहे हैं लोहिया पुल के ऊपर चढ़ी हुई है। सुबह सुबह जब यात्री इधर से गुजरे, आने जाने वाले जब लोग जब इधर से गुजरे तो आश्चर्य हुआ कि लोहिया पुल के ऊपर एक ट्रेन की बोगी कैसे चढ़ सकती है। जिस लोहिया पुल के ऊपर बस चलती है, ट्रक चलती है, उस पर ट्रेन की बोगी कैसे आ गई। जो ट्रेन लोहिया पुल के नीचे से होकर गुजरती है, लोगों को आश्चर्य हुआ कि वो बोगी कैसे आ गई। तो बिल्कुल bhagalpur जंक्शन से जो आप बस स्टैंड की ओर जाते हैं लोहिया पुल पे, वहां पर यह ट्रेन की बोगी, एकाएक लोगों ने देखा कि लोहिया पुल के ऊपर ट्रेन की बोगी, पूरी की पूरी बोगी आ गई है। आपको हम दिखाते हैं पुल को तोड़ते हुए, लोहिया पुल के किनारे के रेलिंग को तोड़ते हुए पूरी की पूरी बोगी bhagalpur मुख्य बाजार की ओर जाकर गिरी है। हालांकि सुरक्षा के लिहाज से अभी आने जाने वालों के लिए रास्ता को रोक दिया गया है। bhagalpur का यह मुख्य सड़क पूरी तरह से अभी ब्लॉक कर दिया गया है सुरक्षा के लिहाज से। आपको बता दें, यह घटना सुबह सुबह हुई है जिसमें बाजार में भीड़ कम थी, लेकिन अगर यह घटना ऐसे समय में होती जबकि बाजार में भीड़ होती है तो काफी बड़ी दुर्घटना हो सकती थी। हालांकि इस घटना में कोई हताहत नहीं हुआ है, जैसी अभी तक खबर आ रही है कि जान माल का कोई नुकसान नहीं हुआ है। ये एक ऐसा एरिया है जहां पे हमेशा हजारों की भीड़ लगी रहती है, साथ ही नीचे में काफी सारे फल और सब्जी विक्रेता रहते हैं।
जो यहाँ पर फल और सब्जी बेचते रहते हैं, उन लोगों की जान पे आफत आ सकती थी। बहुत बड़ी घटना हुई है, हालांकि भगवान का शुक्र है कि कोई हताहत नहीं हुआ है। अब आपको बता दें कि आपको आश्चर्य हो रहा होगा कि घटना घटी कैसे, क्योंकि पटरी तो लोहिया पुल के नीचे है, तो ट्रेन की बोगी लोहिया पुल के ऊपर कैसे आ गई। तो आपको बता दें, दरअसल मामला यह है कि इस बोगी को लोडर पे लोड करके यार्ड से स्टेशन की ओर लाया जा रहा था। लोडर मतलब आप कह सकते हैं एक बड़ा सा ट्रक होता है, हाईवा होता है, जिसमें कि बोगी को कहीं ट्रांसपोर्ट किया जाता है। तो बोगी को ट्रांसपोर्ट किया जा रहा था यार्ड से उठा करके। जो आप देख पा रहे हैं सामने लोडर है, आप देख पा रहे हैं सामने जो आप देख रहे हैं यही लोडर है, इसी के ऊपर लोड करके बोगी को लाया जा रहा था। तो लोगों को समझ में नहीं आता कि ये घटना घटी कैसे। क्या क्या देखिए बताइए आप जो है,
आप कोला डिपो से अभी गाड़ी आया, आगे पीछे इसका किरान था। अच्छा। तो आगे किरान वाला भी फ्री था और पीछे वाला किरान भी फ्री था। उसके बाद ये गाड़ी जो इंजन में लोड था ये जा रहा था, तो आगे पीछे किरान था। उसके बाद क्या हुआ, इसको तो पीछे वाले को बांधना था चाहिए था गाड़ी में, लेकिन ये बांधा नहीं, अनबैलेंस हो गया। यहीं से उसका हैंडल करे, मतलब डगमग डगमग करते हुए जा रहा था। आगे जाते जाते वो इधर घुसा दिया, पूरा गाड़ी घुसा दिया।
क्या उसका क्या ब्रेक फेल हो गया था क्या?
तो उसका इंजन उसका इंजन हाँ, इसका ब्रेक फेल हो गया, इंजन टूट के फेंका गया। मेरे आंख के सामने में हम बैठे हुए हैं।
अच्छा, कितना आदमी था उधर?
हाँ, उधर आदमी नहीं था, खाली था उधर।
अगर स्टेशन तरफ चल जाता तो
हाँ, उधर चला जाता तो आदमी बहुत घायल हो जाता, लेकिन उधर नहीं गया, गाड़ी इधर घुस गया।
ड्राइवर मोड़ दिया उस तरफ लगता है।
हाँ हाँ हाँ,
अच्छा, क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम रंजीत पासवान हुआ।
आप यहाँ स्टेशन पे ही रहते हैं ना?
हाँ, हम नहीं रहते हैं।
आपको बता दें, ड्राइवर से हमने बात की तो ड्राइवर ने कहा कि इस बॉगी को लोडर पे लोड करके हम लोग रेलवे स्टेशन की ओर जा रहे थे, एकाएक उसका बैलेंस बिगड़ गया। बैलेंस बिगड़ने के बाद ड्राइवर ने महसूस किया कि वो ब्रेक नहीं लगा पा रहा है, तो उसके बाद ड्राइवर ने काफी सूझबूझ तो ड्राइवर ने काफी सूझबूझ से काम लिया और हादसे को टाला। चूंकि अगर वो सीधा, चूंकि ब्रेक फेल हो चुका था, अगर सीधा इस लोडर को लेकर के स्टेशन की ओर बढ़ जाता तो उधर काफी सारे लोग स्टेशन चौक पर जमा रहते हैं, काफी बड़ा हादसा हो सकता था। ड्राइवर ने सूझबूझ दिखाई और बाजार की तरफ जहां पे उसे खाली एरिया दिखा, जहां पे उसे खाली क्षेत्र दिखा, उसने उस तरफ गाड़ी को मोड़ा ताकि वहां पर कोई नहीं था उस समय और बड़ी घटना होने से बच गई। तो एक बड़ा हादसा होते होते बच गया। आपको याद है लोहिया पुल जो पहले उल्टा पुल के नाम से जाना जाता था, उल्टा पुल पर दिसंबर महीने में ही दिसंबर महीने में ही तीन दिसंबर को बड़ा हादसा हुआ था, जबकि उल्टा पुल जो पुराना उल्टा पुल है वो बोगी के ऊपर गिर गई थी, काफी सारे लोग मरे थे। तीन दिसंबर की घटना थी और ये साल जब खत्म होने वाला है, दिसंबर का ही महीना है, बड़ा हादसा होते होते रह गया है। बिल्कुल bhagalpur जंक्शन से आप जो बढ़ते हैं बस स्टैंड की तरफ, वहां पर यह हादसा हुआ है। फिलहाल रास्ते को ब्लॉक कर दिया गया है, रास्ते की बैरिकेडिंग करके रास्ते को ब्लॉक कर दिया गया है। आने जाने वाले लोग जो भी यहां पर आ रहे हैं उनको आश्चर्य हो रहा है कि ये कैसे हो गया है, क्योंकि जो ट्रेन पुल के नीचे चलनी चाहिए थी, जिस बोगी को पुल के नीचे होना चाहिए था, वो पुल के ऊपर कैसे आ गया है। तो लोग आश्चर्य से देख रहे हैं। हालांकि कोई बड़ी घटना नहीं घटी है, तो लोग यहां पर मौजूद लोग हंसी मजाक भी कर रहे हैं कि ये कैसे हो गया है। वैसे सुरक्षा के लिहाज से दोनों तरफ से पुल की बैरिकेडिंग कर दी गई है और आने जाने वाले लोगों को रोक दिया गया है। मौके पर यातायात डी एस पी खुद मौजूद है, सारे सुरक्षा बल मौजूद है, साथ ही रेलवे के सुरक्षा कर्मी भी मौजूद है। आइए हम यातायात डी एस पी से सीधे बात करते हैं, जानते हैं क्या हुआ था, क्या जानकारी मिली। सर सर क्या जानकारी मिली, क्या कैसे घटना क्या घटी थी,
सुबह का समय है, जानकारी हम लोग मॉर्निंग वॉक कर रहे थे तो मालूम हुआ कि इसे उल्टा पुल पे एक ट्रॉली टेलर लोड किया हुआ था रेलवे का बॉगी, वो नीचे से सड़ गया स्टेशन आने के क्रम में, वो नीचे तो भागे भागे आए। अभी देख रहे हैं आप, तैयार भी यूनिफॉर्म भी नहीं पहन पाए, भागे भागे आए तो सामने आप देख ही रहे हैं बहुत। ये इसको खाली कराना चूँकि आम पब्लिक को यातायात, चूँकि रविवार और लास्ट डे है, आज साल का लास्ट डे है, लोगों का आवागमन ज़्यादा रहेगा, तो जितना जल्दी हो खाली कराने का प्रयास कर रहे हैं।
कितना बड़ा घटना हो सकता था सर?
अब ये कुछ नहीं हुआ, ईश्वर की कृपा है, बस इसको इस पर स्वीकार करना।
शायद भीड़ भाड़ का जगह है ये।
हाँ, आज रविवार के चलते आ, आ, कुछ कम असुविधा हुई, मतलब कुछ आ, लड़के नहीं उसके जद में आए, भगवान की बड़ी कृपा है।
क्या लगता है सर कब तक ये रास्ता खाली हो पाएगा?
अब देखिए हम लोग प्रयासरत हैं।
अभी जो अभी जो लोग सर घर से निकले हैं उल्टा पुल का रास्ता यूज करने के लिए, वो घर से निकल रहे हैं, हमारे वीडियो देख रहे हैं, तो उन लोगों के लिए क्या कहिएगा?
और रेलवे लड़का लोग लगा हुआ है ट्रैफिक वाला, उसको घुमाएगा, घूम के आना पड़ेगा। आखिर उपाय क्या है? अभी तो ये ऐसा है कि इसके नीचे से तो आ नहीं सकते हैं। नीचे से भी कुछ लड़के आ रहे थे तो उसको मना किया गया, कोई घटना घट जाए तो वो ठीक बात नहीं है। और इतना दूर है, दो सौ मीटर घूम के आएंगे लोग, कोई इशू नहीं।
स्टेशन पर जो ट्रेन पकड़ने आ रहे हैं उनका लिए।
घूम के आएंगे, वो सिपाही लगा हुआ है उसको घुमाने के लिए, बताने के लिए इधर से मैं
सर वैकल्पिक कोई व्यवस्था की है? कोई दक्षिणी क्षेत्र के लोगों का यह मुख्य मार्ग है, तो लोग अभी ऐसे भी भोलानाथ पुल जो है बंद है और ये रास्ता अभी ब्लॉक हो गया है, तो लोग किस तरह से कौन सा रास्ता यूज करेंगे अभी?
यही रास्ता उल्टा पुल होके आके घूम के जाएंगे, अंदर से टाउन से जाएंगे, शहीद चौक होके आएंगे, बहुत रास्ता है जाने के लिए। धन्यवाद।
तो यातायात डी एस पी से बात हुई। दक्षिणी क्षेत्र के लोगों के लिए सूचना है कि अगर आप निकल रहे हैं भागलपुर मुख्य भागलपुर आने के लिए, तो चूंकि भोलानाथ पुल पहले से रास्ता बंद है और अगर आप उल्टा पुल की तरफ से आना चाहते हैं तो स्टेशन की तरफ से अभी आप नहीं जा पाएंगे। अगर आपको जाना होगा तो लोहिया पुल के ऊपर बीच में आकर के आपको बस स्टैंड की तरफ से जाना होगा भागलपुर जाना चाहते हैं, क्योंकि रास्ता अभी ब्लॉक हो चुका है। और लगातार इस खबर पर हमारी नजर बनी रहेगी, आप लगातार TV Angpradesh के साथ बने रहें। जो भी सूचना होगी, जो भी खबर आएगी, आपको हम अपडेट करते रहेंगे।